बॉलिवूर्ट से एक और बुरी खबर सामने आ रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे मशूर गीत कार देव कोहली काई कैसे साल की उम्र में दिधन हो चुका है देव कोहली ने आज मुम्बई के अस्पताल में अपनी आंकरी सास ली बॉलीवूर्ड में करीप सो से भी ज्यादा गाने लिखने वाले देव कोहली ने शारुफ खान की बाजिगर और सलमान खान की हम आपके है कौन जैसी हिट फिल्मों में गाने लिखे हैं देव कोहली पिछले कई दिनों से बिमार चल रहे थे जसके बाद उन्हें कोखिला बेनमबानी अस्पताल में भरती करा गया था देव कोहली ने 26 अगस्त को अपनी आखरी सास ली है देव कोहली ने बाज़िगर हम आपके हैं कौन मैंने प्यार किया शूट आउट से लेकर के सो से भी ज्यादा फिल्मों में गाने लिखे उन्होंने आखरी गाना कंगरा नौत की फिल्मर रज्जो का लिखा जिसमें गाना मेरी दिल की ट्रेन बुलाती है लिखा था देव कोहली ने शंकर जैकिशन से लेकर विशाल शेखर तक के संगीत कारों के साथ काम किया है दो नौंबर 1942 को पाकिस्तान के रावल पिंडी में देव कोहली का जन्म हुआ था साल 1950 के आसपास देव कोहली डिल ले आये थे और बचपन देहरदून में उन्होंने बिताया था जिसके बाद करियर के शुरुआत की देव का पहला गाना शारुक खान की फिल्म बाजिगर का गाना ये काली-काली आखे जो कि काफी सूपर हिट हुआ था गाने में अनुमलिक ने आवाज दे थी बाजिगर का ये गाना लोगों को काफी पसंद आया था फिल्म फिर पुरुसकार भी इस गाने को मिला देव कोहली और अनुमलिक की दोस्ती काफी जादा पुरानी और बहुत अच्छी है अनुमलिक अपने फटाफटगाने लिखने के कला से काफी प्रभाविट रहते थे बता दे के जिन्दादिले इंसान देव कोली के गाने लिखने के कला काफी ज़ादा भहतुरीन थी सर्फ दो से तीन मिन्टों में देव एक गाने का मुखडा लिख करके तयार कर दिया करते थी आज पूरी म्यूजिक इंडस्ट्री से लेकर के बॉलिवोड इंडस्ट्री सदमे में है और अब धीरे धीरे घरवालों को सभी समवेदना देने के लिए मौजूद हो रहे हैं बता दे कि बॉलिवोड के लिए एक बड़ा चटका कई बहतरीन फिल्मों में कई बड़े गाने लिखे जो कि आज भी काफी ज्यादा फेमस हैं लोगों की जुबा पर हैं लेकिन देव कोहली उन गानों की याद को लेकर इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं